नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने channel Govt Exam Study में। दोस्तों, हमेशा की तरह हम फिर आपके लिए ग्रामीण समाज के प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं और आपसे यही बोलूँगी, जितने भी आपके मार्क्स आए उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। पहला प्रश्न, ग्रामीण समाज की विशेषता है आकारीय विशेषता, आर्थिक विशेषता, सामाजिक विशेषता, सांस्कृतिक विशेषता। आपको नीचे दिए हुए ऑप्शन से बताना है, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल दो और चार, या फिर एक दो तीन चार। तो आपको पता होगा ग्रामीण समाज की ये सभी विशेषताएं हैं, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन और चार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। आठवीं पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? John W Miller model, Harrod Domar model, PC Mahalanobis model या फिर उपयुक्त सभी। अब देखिए आप, आप सभी को इसमें से हैरोड डोमर मॉडल और पीसी महालनोबिस मॉडल तो पता ही होगा कि किस पंचवर्षीय योजना में थी। आप कमेंट सेक्शन में हमें बताएंगे। तो आपका आप कौन सा ऑप्शन रह जा रहा है? दूसरे का ए, यानी कि आठवीं पंचवर्षीय योजना जो थी वो जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी। तीसरा प्रश्न, शुद्धतम स्थिरता तथा पुनः उत्पादकता किसका प्रमुख तत्व है? वैधता, विश्वसनीयता, सहसंबंध, सहसंबंध गुणांक। तो तीसरे का क्या होगा दोस्तों? तीसरे का होगा बी, विश्वसनीयता। ठीक है, चलिए चौथा प्रश्न देख लेते हैं। जी वी के राव समिति का संबंध है खंड स्तरीय नियोजन पर कार्यदल, पंचायती राज्य संस्थाओं पर, ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, जिला नियोजन पर। तो बताइए चौथे का क्या होगा आपका? चौथे का होगा आपका सी। ठीक है, ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, इस पर जी वी के राव समिति का संबंध है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं पांचवा प्रश्न। राष्ट्रीय बागवानी मिशन में केंद्र सरकार का कितना प्रतिशत योगदान है? तीस प्रतिशत, साठ प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत या फिर पचासी प्रतिशत। तो कितना योगदान है बागवानी मिशन में केंद्र सरकार का? पचासी प्रतिशत है, एटी फाइव परसेंट योगदान है। छठा प्रश्न देख लेते हैं। भारत में बहुफसली कार्यक्रम कब शुरू किया गया? वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ में, उन्नीस सौ सत्तर से इकहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर से पचहत्तर में या फिर वर्ष उन्नीस सौ अस्सी से इक्यासी में। तो इसका आपका होगा छः का ए, भारत में बहुफसली कार्यक्रम शुरू किया गया था उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ में। ठीक है, सातवां प्रश्न, नाइट्रीकरण के लिए उपयुक्त तापक्रम होता है उन्नीस से चौबीस डिग्री, तीस से पैंतीस डिग्री, पैंतीस से चालीस डिग्री या फिर पंद्रह से बीस डिग्री। तो क्या होगा? नाइट्रीकरण के लिए उपयुक्त तापक्रम होगा आपका तीस से पैंतीस डिग्री। ठीक है, सातवें का बी होगा।
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं आठवां, भारत की कितनी प्रतिशत भूमि बंजर है? चार प्रतिशत, सात दशमलव छः प्रतिशत, पाँच प्रतिशत या फिर दस दशमलव पाँच प्रतिशत। क्या होगी बताइए? कितनी प्रतिशत भूमि बंजर है भारत की? पाँच प्रतिशत, ठीक है, फाइव परसेंट। चलिए नौवां प्रश्न देख लीजिए, एक वर्ग किलोमीटर कितने हेक्टेयर के बराबर होता है? नब्बे हेक्टेयर, पंचानबे हेक्टेयर, संतानवे हेक्टेयर या फिर सौ हेक्टेयर। एक वर्ग किलोमीटर कितने हेक्टेयर के बराबर होता है? ये आपका होता है सौ हेक्टेयर के बराबर। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। एक वर्ग किलोमीटर सौ हेक्टेयर के बराबर होता है। दसवां प्रश्न है, प्रमुख भूधारण पद्धति है स्थायी बंदोबस्त, महालवाड़ी प्रथा, रैयतवाड़ी प्रथा या फिर उपयुक्त सभी। इसका क्या होगा आपका? इसका होगा उपयुक्त सभी, ठीक है, ये सभी आपकी भूधारण पद्धति हैं। चलिए ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं। सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला उत्तर प्रदेश का जनपद है बलिया, सोनभद्र, सहारनपुर, लखीमपुर खीरी। तो ग्यारहवां का क्या है? इसका है आपका बी, सोनभद्र, ठीक है। सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जो जनपद है उत्तर प्रदेश का वो है सोनभद्र। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, बारहवां प्रश्न, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना का शुभारंभ किस वर्ष किया गया? एक अगस्त 2014 को, 15 अगस्त 2014 को, 20 नवंबर 2014 को या फिर 25 नवंबर 2014 को। इसका उत्तर है बारह का आपका सी, 20 नवंबर 2014 को पंडित उपा-, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना का शुभारंभ किया गया था। आगे देख लीजिए तेरहवां प्रश्न, समिति सामान्यता कुछ एक उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु व्यक्तियों का मिलकर कार्य करना है, यह कथन किसका है? अरस्तु, बेकन, लॉक या फिर बोगार्ट्स। तो तेरह का क्या होगा आपका? तेरह का डी होगा, बोगार्ट्स, ठीक है। आ, आ, ये चौदहवां क्वेश्चन देख लीजिए क्या है, हरदुआगंज ताप विद्युत केंद्र कहाँ अवस्थित है? हरदुआगंज अलीगढ़, दादरी गौतम बुद्ध नगर, ऊंचाहार रायबरेली, खारा सहारनपुर। तो देखिए यहाँ तो इन्होंने क्योंकि ऑप्शन में ही लिख दिया है कि हरदुआगंज अलीगढ़, तो वही ऑप्शन हो जाएगा, लेकिन एग्जाम में आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम में हरदुआगंज नहीं दिखा होगा, सिर्फ अलीगढ़ दिखा होगा, ठीक है। तो हरदुआगंज ताप विद्युत केंद्र कहाँ अवस्थित है? अलीगढ़ में। पंद्रह प्रश्न देख लीजिए, लखीमपुर एवं सीतापुर की सीमा निम्नलिखित में से कौन सी नदी बनाती है? त्रिवेणी नदी, घाघरा नदी, टोंस नदी या फिर गंगा नदी। लखीमपुर और सीतापुर की नदी कौन सी सीमा नदी बनाती है बताइए? पंद्रह का क्या होगा? घाघरा नदी, बिल्कुल सही, पंद्रह का बी होगा। घाघरा नदी जो है वो आपकी लखीमपुर और सीतापुर की सीमा बनाती है। सोलह का देख लीजिए, हर घर नल योजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश में कब की गई?
15 जून 2019, 1 जुलाई 2020, 23 नवंबर 2020 या फिर 15 दिसंबर 2020। तो 16 का क्या है आपका? सी है। हर घर नल योजना की शुरुआत 23 नवंबर 2020 से की गई है। सत्रह प्रश्न देख लेते हैं। केंद्रित साक्षात्कार का प्रयोग किस समाजशास्त्री ने किया है? मैलिनोवस्की, एंडरसन, जॉनसन या फिर मर्टन। तो क्या होगा सत्रह का? मर्टन ने किया है। केंद्रित साक्षात्कार का प्रयोग मर्टन ने किया है, ठीक है, डी ऑप्शन है इसका। अठारहवां प्रश्न देख लीजिए। भूदान और ग्रामदान आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? इसका ऑप्शन की ज़रूरत है क्या आप लोगों को? बिल्कुल नहीं होगी ना। भूदान और ग्रामदान आंदोलन किसने चलाया था? विनोबा भावे जी ने, ठीक है। अठारह का ए है, ऑप्शन की ज़रूरत नहीं है इसमें आपको। उन्नीस प्रश्न देख लीजिए। जैव पदार्थ की अधिक मात्रा से भूमि का रंग हो जाता है, लाल, काला, पीला या फिर हरा। सभी को पता होगा जब जैव पदार्थ ज़्यादा होते हैं तो भूमि का रंग कैसा हो जाता है? काला हो जाता है, है ना। काला जब मिट्टी होती है बोलते हैं ना ह्यूमस बहुत ज़्यादा होगा इसमें। डोलोमाइट उत्तर प्रदेश के किन दो जनपदों में पाई जाती है? सहारनपुर एवं मिर्जापुर, देवरिया और बलिया, सोनभद्र और बांदा और हमीरपुर। देखिए ये आपके सारे प्रश्न जो हैं ये कई प्रश्न में से रिपीट हो रहे हैं। तो बीस का क्या उत्तर होगा? अगर आप रेगुलरली लगा रहे होंगे ना प्रैक्टिस से तो आपको पता चलता होगा कि ये रिपीट हो रहा है इसमें। डोलोमाइट किन दो जनपदों में पाया जाता है? सोनभद्र और बांदा में, ठीक है। इक्कीस प्रश्न देख लीजिए। जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की ग्रामीण साक्षरता दर कितनी है? 64.20, 63.5, 61.20 या फिर 65.5। तो इक्कीस का क्या है आपका? इक्कीस का आपका डी है। पैंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत उत्तर प्रदेश की ग्रामीण साक्षरता दर है। मैं आपसे बार बार हर वीडियो में बोलती हूँ कि आपको जनगणना पढ़ाऊंगी। आज मैं आपको लेकिन जनगणना पढ़ाऊंगी, अभी मैं लाइव क्लास लूँगी पीडीएफ के माध्यम से ही। उसका मैं लिंक आपको अभी कम्युनिटी उसमें कम्युनिटी चैनल पे आपको पोस्ट कर दूंगी, ठीक है, लाइव दिखने लग जाएगा। तो आपने अगर अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। आज हम लोग जनगणना पढ़ेंगे। जनगणना से प्रश्न हर परीक्षा में यूपी की ज़रूर आएंगे। बाईस प्रश्न है, बल सुंदरी देवी मेला का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस जनपद में होता है? अनूप शहर बुलंदशहर, सारनाथ वाराणसी, सरधना मेरठ, नजीबाबाद बिजनौर। तो बाईस का क्या उत्तर है? बाईस का आपका है ए, अनूप शहर बुलंदशहर में बल सुंदरी देवी मेला का आयोजन होता है। तेईस प्रश्न है, किस प्राइवेट संस्था द्वारा सोनभद्र के म्योरपुर में निजी हवाई अड्डे का हवाई अड्डा विकसित किया जा रहा है? Reliance group, Aditya Birla group, Adani group या फिर टाटा ग्रुप। तेईस का क्या है? तेईस का आपका है बी आंसर, ठीक है। कहाँ पे हवाई अड्डा विकसित किया जा रहा है? आदित्य बिरला ग्रुप में।
24 का है, न्यू हार्मोनी प्रयोग किस समाजवादी विद्वान ने किया? एंजल्स, मार्क अबाह्य, रॉबर्ट ओवेन या फिर चार्ल्स बूथ। तो 24 का आपका सी है, रॉबर्ट ओवेन आंसर है। इन्होंने ही इस समाजवादी विज्ञान जो इसका प्रयोग है न्यू हार्मोनी प्रयोग, इन्होंने ही किया था। आज का आखिरी प्रश्न है, मृदा कोलाइड का प्रमुख गुण है अधिशोषण, अर्धपारगम्य झिल्ली से विसरित ना होना, ब्राउनियन गति या फिर उपयुक्त सभी। तो मृदा कोलाइड का सभी आपको पता है, ब्राउनियन मूवमेंट, ये जो झिल्ली से विसरित ना होना, ये सभी किसका है? कोलाइडल सोल्यूशन का प्रमुख गुण है। ठीक है दोस्तों, आज के आपके प्रैक्टिस set में इतने ही प्रश्न थे, 25 प्रश्न हो गए हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को SUBSCRIBE ना किया हो तो ज़रूर कर लीजिएगा। आज हम लोग शाम को यूपी के सेंसस पढ़ेंगे, जनगणना पढ़ेंगे। धन्यवाद।